हेलो फ्रेंज इजी टू कुक में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं एक हल्दी रेसिपी जो है सेमिया उपमा तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए क्या-क्या इंग्रीडियंट्स चाहिए तो सबसे पहले यहां पे हमने लिया है सेमिया एक कप इसके अलावा ब पॉल सेमिया इसके अलावा हमने लिया है प्यास, मस्टर्ड सीट्स, मिर्ची, कैरट, कैप्सिकम, टमैटो, पोटैटो और कुछ करी पत्ते, हल्दी और नमक स्वादानुसर तो सबसे पहले आप पानी में सेमिया को उबाल ले, इसमें आप डाले हल्का सा नमक और एक टेबल स्पून तेल, तेल डालने से सेमिया आपस में चिपकता नहीं है अब इसे अच्छे से उबाल ले अब एक कड़ाई में आप तेल डाले जब तेल हल्का सा गरम हो जाए तो आप इसमें डाले मिर्ची और एक टेबल स्पून मस्टर्ड सीट्स याने के सर्सों अब इसे तेल में थोड़ा सा मिला ले अब आप इसमें डाले कटा हुआ प्यास प्यास को हल्का सा भून ले जब तक यह अपना रंग बदल देती है और इसका कच्छापन चला जाता है यह देखिए हमारा प्यास भून गया है तो अब हम इसमें डालेंगे आलू कटा हुआ गाजर शिम्ला मिर्च करी पत्ता और यह सारी इंग्रीडियंट्स को आप मिला लें अब इसमें आप डालें नमक और चुटकी बर हल्दी पाउडर अब सारे इंग्रीडियंट्स को अच्छे से मिला लें और इसे थोड़ी देर तक पकाएं ताकि आपकी सबजी अच्छी तरह से पक जाएं यह देखें यहां पर हम इसे ढखके थोड़ी देर तक पकाएंगे अब इसे खुलके देखिए आपकी सबजी थोड़ी बार पक गई है तो इसमें आप डालें कटा हुआ टमाटर और इससे भी सारी सबजियों के साथ अच्छे से मिला लें अब इसे लगभग आप पांच मिनिट और कुक करें आप इसे धीमी आँच पे ही पकाएं अब देखिए हमारी सारी सबजी अच्छे से पक गई है तो इसे हलका चा मिला लें जब आपकी सबजी अच्छे से पक जाए तो इसमें धीरे-धीरे करके आप सेमिया डाल दें यह देखिए हमने सेमिया से पानी निकालके इसे अलग रखा था तो इसे आप सबजी के साथ धीरे-धीरे करके मिलाएं सेमिय को सबसी के साथ अच्छे तरह से मिलाएं ताकि दोनों का फ्लेवर आपस में मिल जाए ये देखिए हम सेमिय को धीरे धीरे चला रहे हैं ये देखिए अब ये पग गया है तो इसमें हम उपर से डालेंगे काले मिर्च हमने यहां काले मिर्च पाउडर का इस्तमाल किया है काले मिर्च डाल के आप इसे अच्छे से मिला लें तो बस ये आपका सेमिय उपमा भी तयार है आप इसे गरम गरम एक प्लेट में परोसें और इसका आनन्द उठाएं ये बहुत ही healthy breakfast recipe है और आप इसे खा सकते हैं हम उमीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसे ही वीडियोस लेके